justice शरद बोबडे इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के सैतालीसवें मुख्य न्यायाधीश के तौर पर ली शपथ। सुप्रीम कोर्ट को अब एक ऐसा मुख्य न्यायाधीश मिला है जो परंपरागत कोर्ट रूम स्ट्रक्चर से इतर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, सोशल मीडिया और आधुनिक तकनीक के बारे में बात करता है। सुप्रीम कोर्ट के सैतालीसवें मुख्य न्यायाधीश एस ए बोबडे फोटोग्राफी और मोटर बाइक्स में भी काफी रुचि लेते हैं। रिटायर्ड सीजेआई रंजन गोगोई की जगह लेने वाले जस्टिस बोबडे एक व्यक्ति के तौर पर सिर्फ काम कोई खेल नहीं की धारणा को खारिज करते हैं। जस्टिस बोबडे को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने आज सुबह पद व गोपनीयता की शपथ दिलाई। न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायत उल्लाह के बाद नागपुर शहर से दूसरी बार कोई विधिज्ञ न्यायपालिका के सर्वोच्च शिखर पर पहुंचे हैं। न्यायमूर्ति बोबडे की नई जिम्मेदारी को लेकर नागपुर शहर में खास उत्साह बना हुआ है। साथ ही यह शहर के लिए सम्मान व गौरव की बात है। शरद बोबडे मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश रह चुके हैं तथा मुंबई उच्च न्यायालय के न्यायाधीश भी थे। न्यायमूर्ति sharad arvind bobde इनका जन्म 24 अप्रैल 1956 को नागपुर में हुआ है। इस समय उनकी उम्र तिरसठ साल है। वकालत उन्हें विरासत में मिली है। उनके दादा भी एक वकील थे तो उनके पिता अरविंद बोबडे महाराष्ट्र में साल 1980 से 1985 तक जनरल एडवोकेट रहे हैं। तो उनके बड़े भाई स्वर्गीय विनोद अरविंद बोबडे सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ वकील और संवैधानिक विशेषज्ञ थे। न्यायमूर्ति sharad arvind bobde ने नागपुर विश्वविद्यालय से ही बीए और एलएलबी किया था। करियर की बात करें तो वह 1978 में महाराष्ट्र बार काउंसिल के सदस्य बने थे। फिर करीब 21 साल तक वह बंबई हाईकोर्ट की नागपुर पीठ और सुप्रीम कोर्ट में वकालत करते रहे। साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में उन्होंने वरिष्ठ अधिवक्ता का पद संभाला। 29 मार्च 2000 में न्यायमूर्ति बोबडे को बंबई हाईकोर्ट की पीठ में अतिरिक्त जज के रूप में नियुक्त किया गया। फिर 16 अक्टूबर 2012 को वह मध्य हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किए गए। इसके बाद उन्होंने 12 अप्रैल 2013 में सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश का पद संभाला। दो साल बाद 23 अप्रैल 2021 को वह सेवानिवृत्त होंगे। जस्टिस बोबडे ने अपने करियर में कई उल्लेखनीय निर्णय लिए हैं, जैसे कि ऐतिहासिक अंतिम फैसले में दूसरे जज के रूप में बोबडे भी शामिल रहे। राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद मामले की सुनवाई कर रही पांच जजों की पीठ में जस्टिस एस एस बोबडे भी शामिल है। इस मामले की सुनवाई पूरी हो गई है और फैसला आना बाकी है। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा आधार कार्ड को लेकर दिए गए आदेश में जस्टिस बोबडे भी शामिल थे। सुप्रीम कोर्ट ने अपनी एक टिप्पणी में कहा था कि आधार कार्ड के बिना कोई भी भारतीय मूल सुविधाओं से वंचित नहीं रह सकता है। मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई के खिलाफ जो यौन उत्पीड़न का मामला सामने आया था, उसकी जांच सुप्रीम कोर्ट के ही तीन जज कर रहे थे। इस पीठ में जस्टिस बोबडे, एन वी रमन और इंदिरा बैनर्जी शामिल थे। एक महिला की भ्रूण हत्या याचिका खारिज कर दी, जिसमें यह तथ्य दिया कि भ्रूण के जीवित रहने के चांसेस थे। महादेवी की किताब पर बासवन्ना के अनुयायियों की धार्मिक भावना को भड़काने के आधार पर कर्नाटक सरकार द्वारा लगाए गए प्रतिबंध को जज बोबडे ने सही ठहराया।
नवंबर 2016 में तीन बच्चों के द्वारा याचिका पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली एनसीआर में पटाखों की बिक्री पर रोक लगाई थी। इस फैसले में जस्टिस बोबडे भी शामिल थे।
शहर का देश हित के लिए हमेशा ही योगदान रहा है और आज ये फिर एक बार साबित हो चुका है। नागपुर के सुपुत्र जो है शरद बोबडे, इन्होंने आज देश के मुख्य न्यायाधीश पद की शपथ ली है और कुछ ही दिनों में ये अपना पदभार भी संभालेंगे। कैमरा पर्सन सुभाष बुटले के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, INBCN news, नागपुर।